आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है कॉकरोच किस वर्ग से संबंधित है? हेक्सापोडा, एपोडा, मी मीरियापोडा, सिफेलोपोडा। तो यहाँ पे हमें बताना है कि इन सभी में से कॉकरोच जो होता है वो किस वर्ग का प्राणी है। कॉकरोच जो होता है सबसे पहले संघ की इसके बात करेंगे तो ये संघ आर्थ्रोपोडा का प्राणी है, ठीक है। और इसको ठीक से लिख लेते हैं किस संघ का है, संघ आर्थ्रोपोडा का ये प्राणी है और ये एक प्रकार का क्या है, एक प्रकार का कीट है। इस कॉकरोच के छह पैर होते हैं, कितने? छह पैर होते हैं, इसलिए इसका जो वर्ग होता है वो होता है हेक्सापोडा। हेक्सा का मतलब होता है छह और पोडा का मतलब होता है पैर, इसलिए इसको किस वर्ग में रखते हैं, हेक्सापोडा वाले वर्ग में रखा जाता है दोस्तों, ठीक है। आर्थ्रोपोडा इसका क्या है, संघ है। तो पहला ऑप्शन दिया है हेक्सापोडा, हेक्सापोडा यानी कि छह पैर वाला और वो कॉकरोच है, राइट होगा। एपोडा जिसके पैर ही नहीं होते उसको एपोडा में रखते हैं, ठीक है। इसमें कुछ प्रकार के उभयचर आते हैं, कुछ प्रकार के, कुछ उभयचर जिनके क्या नहीं होते, पैर नहीं होते हैं, उनको एपोडा के अंदर रखा जाता है। उसके बाद दिया है मीरियापोडा। मीरियापोडा जो होते हैं दोस्तों, ठीक है, या मीरियापोड्स जो होते हैं उनके अंदर बहुत सारे पैर होते हैं, ठीक है। ये 10 से लेकर 100 पैर वाले भी हो सकते हैं, तो ये भी सही नहीं होगा। और सिफेलोपोडा, सिफेलोपोडा जो है उनको शीर्षपाद भी कहा जाता है, शीर्षपाद, उनमें भी कॉकरोच की बात ही छह पैर नहीं होते, ये अष्टभुज इनको कह सकते हैं, ठीक है। इनको क्या कह सकते हैं, अष्टभुज इनको कह सकते हैं, तो ये भी सही नहीं होता। तो राइट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन ए। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।